नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। Stock for growth YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अभी हम बात करेंगे ब्राइटकॉम कंप्यूटर के बारे में। सो, अभी की समझ लो कि लेटेस्ट न्यूज़ के हिसाब से कि अभी क्या टारगेट होना चाहिए, अभी की बाई करना चाहिए या सेल करना चाहिए, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने की मेहनत भी सफल हो जाए और आपने अपना जो कीमती वक्त दिया है वो भी सफल हो जाए। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले समझ लो कि मैं ना भी किसी भी तरह के बाय और सेल का सुझाव देता हूँ। आप जो भी करें अपने हिसाब से और अपने एडवाइज़र की सलाह के हिसाब से करें, क्योंकि जो प्रॉफिट होगा वो भी आपका होगा, जो घाटा होगा वो भी आपका होगा। दोस्तों, पहले हम देखते हैं कि Brightcom computer last trading session में एटी नाइन रुपीज़ पे क्लोज आया था, पाँच परसेंट की अपर सर्किट लगी हुई थी। और देखिए कि एक वीक में कितना चला था, ये एक वीक में नॉन स्टॉप चला है सेवेंटी टू से लेके एटी नाइन तक लगातार रॉकेट बना हुआ दिख रहा है। उसके बाद में एक मंथ में देखें तो फिफ्टी टू रुपीज़ का लो है और हाई है एटी नाइन का, जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का है वो हम देख सकते हैं। तीन महीने की बात करें तो दोस्तों एक सौ अठारह रुपये हाई है और फिफ्टी टू रुपीज़ लो है। और यदि हम छः महीने की बात करें तो उनतीस रुपये का लो है सत्ताईस सितंबर का, और एक सौ बाईस पॉइंट अट्ठासी मतलब एक सौ बाईस रुपये का हाई है। और दोस्तों एक साल की बात करें हम तो ये जो स्टॉक है हमारा तीन रुपये पचास पैसे समझ लो और एक सौ बाईस वहाँ तक का हाई और साढ़े तीन रुपये का लो समझ के चलो। और दो साल में देखें तो वही एक रुपये चालीस पैसे के करीब से लेके एक रुपये एक सौ बाईस रुपये तक गया हुआ है ये स्टॉक। ये तो देख लिया हमने कि ये कहाँ से कहाँ की रेंज है। अभी थोड़ी उसकी साइड भी देख लेते हैं हम दोस्तों। दोस्तों ये bcg की साइट है, आप देख सकते हैं कंपनी क्या क्या कर रही है वो तो दिखाया हुआ है। सो दोस्तों अभी आप सोचो कि भाई ये तो सब हमें मालूम है, इसमें नया क्या है। तो नया ये है कि दोस्तों इस लेवल पे बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, सेल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये स्टॉक क्यों बाय करना चाहिए और कब करने की ज़रूरत थी और कब अभी ज़रूरत है या नहीं है, और बेचना चाहिए तो कब बेचना चाहिए। उसकी एक ट्रिक होती है कोई भी स्टॉक बाय करने की।
उसके बारे में मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं आपको बताऊँगा, आप अपने हिसाब से खुद ही बोलोगे कि नहीं अभी ये सेल करना चाहिए या बाई करना चाहिए। मेरे से ज़्यादा आप समझदार हो तो आप खुद समझ जाओगे। तो दोस्तों, ये स्टॉक को भी बहुत न्यूज़ आई, बोनस दे रहा है, डिविडेंड दे रहा है, ये वो, फिर वापस A S M stage two में डाला, फिर वापस सीधे ही फोर में डाल दिया। पिछले साल सब ये ब्राइटकॉम कंप्यूटर का एग्जांपल दे रहे थे कि टी टी एम एल भी ब्राइटकॉम कंप्यूटर बनेगा, फिर टी टी एम एल भाग गया, ये पीछे रह गया। एक वक्त था जब bcg का भाव आगे था, टी टी एम एल पीछे था। अभी टी टी एम एल बहुत आगे निकल गया, ये पीछे रह गया। दोस्तों देखा जाए तो कंपनी बुरी नहीं है, यदि होल्ड किया है तो अच्छी बात है, नई एंट्री सोच रहे हो तो थोड़ा संभल जाओ, कैसे बाई करना चाहिए वो थोड़ा सोचने की बात है। क्यों? क्योंकि यदि यहाँ से वापस गिरा, मार्केट भी गिरी, स्टॉक भी गिरा, तो आप कहाँ जाओगे? घाटे में ही जाओगे। तो दोस्तों मैं अभी आपको मेरी प्रेडिक्ट दिखाता हूँ, मेरी सोच दिखाता हूँ कि मैंने क्या किया था। फिर खुद आप लोग अपने आप समझ जाओगे कभी ये क्या करना चाहिए। देखिए दोस्तों, ये मेरा सेव किया हुआ है, देखा, इस स्टॉक को मैंने सेव किया था तेरह जनवरी 2021 को, जो यहाँ से समझ लो एक चार सौ सैंतीस दिन हो गए, एक साल से ज़्यादा हो गया। और उस वक्त इसकी प्राइस थी तीन रुपये साठ पैसे है, मतलब अभी एक सौ बाईस से भी डाउन है, फिर भी हमको दो हज़ार परसेंट से भी ज़्यादा मुनाफा हो रहा है। अब आप ही बताइए, यदि आप इस पोजीशन में होते तो भी क्या करते? सीधे ही बात है, बोले कि बेच देते, क्यों भाई एंट्री करते। अब आप खुद ही डिसाइड कर लो कि क्या होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात ये है, ये स्टॉक मैंने चूज़ कैसे किया, क्यों बाय किया और कब सेल किया मैंने, वो सब जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे मैं वीडियो जो सब बनाने वाला हूँ उसके बारे में यही बताऊँगा कि कौन सा स्टॉक अभी बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, बाय किया तो क्यों बाय किया, उसका भी रीज़न होना चाहिए। ये सब जानकारी के लिए आपको ज़रूर सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और जो मेहनत मैं कर रहा हूँ, जो जहाँ तक आज तक मैंने ट्रेडिंग की हुई है, कभी घाटे में सौदा नहीं करने का। जब सब बेच रहे हो तब आप खरीदो, और सब खरीद रहे हो तब आप बेच के निकल जाओ, सीधी सी बात है। और ये बहुत सारे दिखाते हैं, ये टेक्निकल है, ये इसका रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है, फिर बताते हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस हो जाएगा, रेजिस्टेंस सपोर्ट हो जाएगा। जब मार्केट गिरती है और भागती है तब बीच में कुछ नहीं आता, ना ही सपोर्ट ना ही रेजिस्टेंस, और सब कहीं कहाँ घुस जाते हैं और वो ये टेक्निकल एनालिसिस वाले भी कहाँ घुस जाते हैं, उसका कोई एड्रेस नहीं रहता। मैं मना नहीं करता टेक्निकल के हिसाब से चलना चाहिए, नहीं चलना चाहिए, लेकिन अब आप ये बताओ, उन लोगों ने बताया कि ये उसका रेजिस्टेंस है तो क्रॉस नहीं होना चाहिए, वो लोग बोलते हैं ये सपोर्ट है तो बिल्कुल टूटना नहीं चाहिए, लेकिन टूटना तो छोड़ो, वहाँ से टूटता टूटता आधे से भी कम हो जाता है। बहुत सारे स्टॉक है, अभी आप लोग इंट्राडे करते होगे तो आपको भी पता होगा, किसी भी स्टॉक पे आप थोड़ा गौर करोगे, देखोगे हाँ ये रेंज के बीच में स्टॉक अभी चल रहा है तीन, दो तीन घंटे से, यहाँ तक डाउन आता है, यहाँ तक अप जाता है, तो आप लोग वही देख के करते हो कि यहाँ पे अप आया बेच दो, यहाँ पे डाउन है यहाँ पे खरीद लो। फिर अचानक से उसी स्टॉक में एक झटका लगता है, सीधे चार पाँच परसेंट अप चला जाता है। उस वक्त क्या होता है, आप <laughs> बेच के बैठे होते हो, सीधे ही आप पोजीशन स्क्वेयर अप करके उस साइड में चले जाते। जैसे ही आपने बाई किया, सीधे ही वो चार परसेंट अप था, वो सीधे ही आठ परसेंट डाउन हो जाता है, फिर वापस घाटा। ये इंट्राडे में होता है, जो इंट्राडे करते हुए उसको पता है कि ऐसा होता ही है। जिस जिस पोजीशन पे आप खड़े हो उसकी उल्टी दिशा में ही आपका स्टॉक भागेगा। तो मेरा कहने का मतलब है, उस वक्त ये टेक्निकल एनालिसिस वालों के हिसाब से उसका रेजिस्टेंस और सपोर्ट कहाँ चला जाता है, आप उसको फॉलो करते हो, मैं मना नहीं करता, करो फॉलो, उससे मुझे कोई लेना देना भी नहीं। लेकिन मैं जो थियरी बताना चाहता हूँ कि ये स्टॉक मैंने क्यों अपनी वॉच लिस्ट में रखा, क्यों मैंने बाई किया, ये सब थियरी जानने के लिए मैं अगले वीडियो बनाता रहूँगा और उसके लिए प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि वीडियो बनाने की मेहनत सफल हो जाए और देखने की आपकी भी मेहनत सफल हो जाए। कोई भी स्टॉक खरीदो, मैं ये नहीं कहता कि आप ये स्टॉक खरीदो, मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा आगे कि इस वजह से ये स्टॉक को आप खरीदो ताकि भविष्य में आप जब भी बेचना चाहो तो वहाँ से आपका प्लस ही रहना चाहिए, वहाँ से आपका डाउन नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबा नहीं करना है, ये शायद मेरे हिसाब से बहुत लंबा मेरा वीडियो हो गया। सो प्लीज़ दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।